Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस video में हम बाइक के washing के समय की जाने वाली गलतियों की बात करेंगे, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं कि वो अपनी बाइक को हर एक दिन wash करते हैं, उसे धोते हैं। बहुत से लोग क्या करते हैं कि महीनों महीनों अपने बाइक को wash नहीं करते हैं और दोनों ही तरीका गलत है। इसके अलावा बहुत से लोग क्या करते हैं कि washing के टाइम पे detergent, soap या फिर बालों में लगाने वाले शैम्पू को as a washing liquid use करते हैं। ये तो बिल्कुल गलत है और इन्हीं सारे पॉइंट्स के ऊपर में आगे इस video में हम बात करेंगे, तो video को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो जब भी आप अपने बाइक को wash करें या किसी प्राइवेट washing सेंटर में उसे धुलवाएं तो आप इस बात का ख्याल रखें कि आपके बाइक का जो इंजन है या जो पाइप्स वगैरह है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होने चाहिए। इन शॉर्ट, बहुत लंबे समय तक बाइक को चलाने के बाद अचानक से उसे wash नहीं करवाना है, इससे जो निकेल या फिर जो क्रोम की कोटिंग्स होती है वो ख़राब हो सकती है। इसके अलावा आपको हमेशा इस बात का ख्याल रखना है कि हमेशा अपने बाइक को wash करने के लिए जो माइक्रो फाइबर क्लोथ होते हैं, जो टॉवेल होते हैं, उनका ही यूज़ करना है। बहुत महंगा नहीं होता है, किसी भी आपको स्पेयर पार्ट्स के दुकान में 20 या 30 रुपए में ये मिल जाएगा, तो इसका ही यूज़ करना है। और जो अपर बॉडी है, जो मेटालिक पार्ट्स है, उनके लिए अलग क्लोथ का यूज़ करना है और नीचे के पोर्शन के लिए अलग क्लोथ का यूज़ करना है। इसके अलावा बाइक को धोते वक्त आप एक अच्छे क्वालिटी के sponge का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम लोग आते हैं कि washing liquid कौन सा यूज़ करना है, क्योंकि मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि जो कपड़े धोने वाला detergent होता है या फिर डिश धोने वाला जो soap होता है या फिर ख़ास करके बहुत से लोग तो क्या करते हैं कि जो बालों में लगाने वाला शैम्पू होता है उसका ही झाग बनाते हैं और अपने बाइक को धो डालते हैं। ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि washing liquid में अगर alkaline का मात्रा बहुत ज़्यादा हो या washing liquid बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाए, उससे क्या होता है कि आपके बाइक का जो पेंट है, जो फाइबर का पार्ट है या फिर जो पाइप्स वगैरह है वो जल्दी ख़राब हो सकते हैं। पेंट का आपको जो कलर है वो फेड दिखाई देने लगेगा अगर आप बार-बार ऐसा करते हो लंबे समय तक और रोज़ाना अगर अपने बाइक को धोते हो तो। जो washing liquid है उसमें पीएच का मात्रा 6 से लेकर 8 के बीच में होना चाहिए। इसलिए हमेशा आपको अपने बाइक को धोने के लिए washing liquid या जो washing shampoo होता है, जो कि आपको अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट में 100 से लेकर 500 रुपए के रेंज में अलग-अलग वैरायटी का मिल जाएगा, आपको वही खरीद लेना चाहिए। इसके अलावा आप अपने लोकल स्पेयर पार्ट्स के दुकान से भी washing जो शैम्पू या washing liquid होता है उसकी एक बॉटल खरीद ले। आप एक बॉटल खरीदेंगे तो आप आराम से कम से कम एक साल से ज़्यादा उस लिक्विड को यूज़ कर सकेंगे और उससे पेंट वगैरह में आपके बाइक का किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो इस बात का पहली बात तो ख्याल रखें।
अब अगला पॉइंट है कि कितने फ्रिक्वेंटली, कितने समय में, कितने ड्यूरेशन के बाद हमें अपने बाइक को धोना चाहिए। तो आइडियली हर 15 दिन में एक बार एक अच्छे washing liquid को यूज़ करके आपको अपनी बाइक को अच्छी तरह से धोना चाहिए, ये एडवाइजेबल होता है। फिर भी अगर आपके बाइक का रनिंग बहुत ज़्यादा है और वैसे जगह में रनिंग है जहाँ पे धूल मिट्टी गर्दा ज़्यादा हो या फिर कीचड़ वगैरह ज़्यादा हो, तो वहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगा कि आपको सप्ताह में एक बार या 10 दिन में कम से कम एक बार एक अच्छे washing liquid के साथ अपनी बाइक को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। इसके अलावा मैं आपको ये भी एडवाइस करूंगा कि अगर आप जहां पे रहते हो वहां पे पानी का प्रॉब्लम नहीं है तो आपको हर 3 या 4 दिन में जस्ट एक वाटर wash अपने बाइक को दे देना चाहिए। सिर्फ पानी से बाइक को धो देना चाहिए। इससे ये फ़ायदा हो जाता है कि जो भी मिट्टी, जो भी गंदगी, खास करके जो चेन एरिया है वहाँ पे जमा हो गया है, तो वो सब क्लीन हो जाता है। और इससे आपके बाइक के बहुत सारे जो पार्ट्स है, खास करके जो नट बोल्ट वगैरह है, वहाँ पे जंग लगने का चांसेस, कोरोजन का चांसेस जो है, रस्टिंग का चांसेस बहुत ही कम हो जाता है। तो आप ऐसा भी कर सकते हो। इसके साथ ही अगर आपके पास सुबह में वक्त होता है तो अपने बाइक को स्टार्ट करके राइडिंग करने से पहले जस्ट 2 मिनट का टाइम निकाल के आप माइक्रो फाइबर, फाइबर जो क्लोथ है, वेट यानी कि गीला क्लोथ के साथ जस्ट अपना जो पेंट का पार्ट है, जो ऊपर का बॉडी है, उसे साफ कर दे, तो ये भी एडवाइजेबल होता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो washing का ड्यूरेशन है आप उसे ही फॉलो करें। इसके साथ ही जो washing का लिक्विड है प्रॉपर आप उसको ही फॉलो करें। इससे आपका जो बाइक का खास करके जो, जो हमारा लुक है या फिर जो पेंट का शेड वगैरह है वो ख़राब नहीं होगा। तो I am sure आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.